यूपी विधान सभा चुनाव की सातवी औरंदिम चरण के मतदान की दिन मौजिले के ग्रामिणों ने चुनाव का बहिस्त कार कर दिया जहां 353 मधुबन विधान सभा की धर्मपूर देवरा इस्थितबूद संख्या 266 पर एक भी वोट नहीं डाने गए बताया जा रहा है कि सर्यू नदी की कटान के मुद्दे पर ग्रामिणों ने वोट का बहिश्कार कर दिया ग्रामिणों का कहना है कि गाओं में सर्यू नदी की कटान के मुद्दे पर कई बार जन प्रतीनितियों से लेकर अधिकारियों को बताया लेकिन किसी ने सुध नहीं ली तो वो अपने मता अधिकार का उप्यूग क्यों करे ग्रामिणों ने विधानसवा चुनाव के बहिसकार का एलान कर सब ही को चौका दिया मौके पर जिला पर शासन के अधिकारी ग्रामिणों को समझाने में जुटे रहे बतादे के मधवण विधानसवा का ज्यादतर हिस्सा सर्यू नदी के किनारे पढ़ने के कारण यहां पर बारिश के समय बाढ़ और गर्मी में फसलों में आग लगी की घटना पर मुखमदा है हाला कि हर वर्ष घागरा नदी के कटान से खेती और फसलों को सरक्षित रखने के लिए सरकार की तरफ से करोण और रुपए खर्च के जाते हैं बवजूद इसके इस्थिती अभी भी वैसी बनी हुई है जन्प्रती निध्यों द्वारा चुनाओं में लगादार वादे तो किये जाते हैं लेकिन छेत्र वासियों के समस्या से निजाद अभी तक नहीं मिल सका आर्थिक रूप से पिछड़े छेत्र के लोगों का प्रमुख वेवसाए खेती किसानी है लेकिन हर वर्ष बाढ़ में सैकडू एकड़ फसल दूप कर डस्ट हो जाती है और केसान मुआवजा और बाढ़ की वेवी सकासे बचने के लिए जन्र प्रतिनी धियों सहित सरकार से गुहार लगाते रहते हैं मदवन विधान सभा में कुल वोटरों की संक्या तीन लाग बानवे हजार तीन सो बानवे है इसमें महिला की वोटर एक लाग एक क्यासे हजार पांट सो चौटीस है तो ही कुल पुरूश मतदाता दो लाग दस जार आट सो ठार है जबकि थर्ड जंडर मतदाता एक तानिस है इतनी बड़ी संक्या में मतदाता होने के बावजूद भी बूत पर अगर वोट का बहिसकार हो जाए तो इसमें ये किसी भी प्रत्याशी के लिए खट या खड़ी होने जैसी होगी